पंजाब को एक ऐसी सरकार की जरुरत है जो देश की सुरक्षा के लिए गंभीरता पुर्वक कदम उठाएं और राज्य को सुरक्षा दें कॉंग्रेस का इतियाद गवा है कि वो कभी पंजाब के लिए काम नहीं कर सकती और जो काम करना भी चाहता है वो उसको आगे हजार रोड़े खड़े कर देती है और अभी अभी कॉंग्रेस के नेताओं के बयान से पता चलता है कि उन्होंने कैप्टन साब को क्यों हटाया उन्होंने खुद कहा है कि पंजाब सरकार को हम नहीं चलाते थे कैप्टन साब की सरकार को दिल्ली के नेता के रहे हम नहीं चलाते थे भारत सरकार चला रही थे इसका मतलब यह हुआ कि कॉंग्रेस की सारी सरकारें रिमोट कंट्रोल से चलती है दिल्ली से एक परिवार चलाता है संबिधान के आधार पर वो राज्य सरकारें नहीं चलती है और कैप्टन साब ने फैडरलिजम के सिद्धान के अनुसार अगर भारत सरकार के साथ मिलकर के काम किया और भारत सरकार ने अगर पंजाब के साथ मिलकर के काम किया तो भारत के संविधान के अनुरूप काम किया अग नहीं किया भाई किया अग नहीं किया हमने संविधान का आदर किया अग नहीं किया हमने फैटरलिजम का आदर किया अग नहीं किया यहां कॉंग्रेस के नेता आकर के कहते थे कि केप्टन साब हमारी नहीं सुनते थे भारत सरकार से भारत सरकार और केप्टन साब की सरकार मिल करके पंजाब को आगे बढ़ाना चाहती थी यह रोडे अटकाते थे और जब रोडे अटका नहीं कि उनकी ताकत इतनी बढ़ गई कि आखिर उन्होंने कैप्टन साब को ही विदा कर दिया भाईयों बेनों हम पंजाब के लिए सरकार किसी की भी हो हम फेडरल स्रेक्टर में विश्वात करते हैं हिंदुस्तान के हर राच्य का बला करना ये भारत सरकार का दाईत्व है हमने प्रयास किया लेकिन कोई परिवार रिमोट कंट्रोल से सरकारे चलाए सम्विदान की परवा न करे तब तो देश में तना भी प्यदा होगा और यही काम ये परिवार कर रहा है भाईयों बेनों हमारे गुरुओं ने संतों ने कहा है पाप का घड़ा जब भरता है तो फूटता भी है और कॉंग्रेस को उसके कर्मों की सजा मिल ही रही है आप देखिए आज कॉंग्रेस पार्टी की क्या गती है आज उनकी अपनी ही पार्टी भिखर रही है कॉंग्रेस के ही लोग अपने नेताओं की सारी पोल पट्टी खोल रहे हैं मैं आप से जानना चाहता हूँ आपस में लड रहे लोग पंजाब को स्थीर सरकार दे पाएंगे क्या पूरी ताकत से जवाब दीजिये स्थीर सरकार दे पाएंगे पंजाब का भला कर पाएंगे क्या पंजाब के सपने पुरे कर पाएंगे क्या अपनी कुर्सी बचाने में जुटे ये लोग पंजाब का विकास कर पाएंगे क्या साथियों आज अदि के बाद इतने दसकों में पंजाब के पास कम ही विकलप रहे हम जब अकाली दल के साथ थे और आज अकाली दल का एक दूसरा रूप दिन साथ आपके नेत्रतों में हमारे साथ आज भी है हम जब अकाली दल के साथ थे तो उन्हें बड़ा भाई मान कर हमेशा हमने अपनी छोटी भूमिका को स्विकार किया था दिल में सिर्फ एक ही बात थी जिस बात में पंजाब का बला होगा वही करेंगे एक समय ऐसा था अकाली दल के पास पूर्ण बहुमत नहीं था भाजपा के लोगों के समर्शन के बिना अकाली की सरकार नहीं चल सकती थी और उस सिटी में कुद्रती नहाई तो यह कहता था कि डेप्यूटी सियम बीजेपी का बनना चाहिए था मेरा साथी मनोरेजन कालिया डेप्यूटी सियम बनने के हकदार थे लेकिन उस समय भी हमारे साथ अन्याय हुआ बादल सामने अपने बेटे को ही डेप्यूटी सियम बना दिया उसके बावजुद भी पंजाब की भलाई के लिए हमारे पास ज़्यादा मेले थे सरकार गर जा सकती थी हमने वो पाप नहीं किया क्योंकि हमारे दिल में सिर्फ पंजाब का उजबल भविश्य है पंजाब का भला हो पंजाबियों का भला हो पंजाबियत अमर है इसके लिए हमने अपने राजनितिक हकों को भी दरकिनार करके पंजाब की चिंता की है